Hello students and welcome back to channel siraj shaikh। आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं departmental accounting. जो टॉपिक है ये फर्स्ट ईयर BAF को न्यू एजुकेशन पॉलिसी के हिसाब से financial accounting में आने वाला है। तो स्टार्ट करेंगे आज का क्लास। स्टार्ट करते हैं departmental accounting. ये जो है टॉपिक ये ऑलरेडी बहुत पुराना टॉपिक है, बट न्यू एजुकेशन पॉलिसी के हिसाब से सिर्फ BAF को दिया गया है, bcom के syllabus से हटा दिया गया है। ठीक है, कुछ भी नहीं, नाम ही उसका सॉल्यूशन है, डिपार्टमेंट अकाउंट। आई होप आपने ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में फाइनल अकाउंट तो किया ही है। फाइनल अकाउंट में हम कौन से कौन से अकाउंट बनाते थे? सर हम trading account बनाते थे, सर हम प्रॉफिट एंड लॉस बनाते थे, सर हम बैलेंस शीट बनाते थे। बनाते थे कि नहीं? अभी यहाँ पे बैलेंस शीट के चांसेस है 0.01%, but trading and profit and loss तो बनने वाला ही है। ठीक है, और हमको करना क्या था तो खाली रिकॉर्ड करते थे। trading account में ट्रेडिंग के एक्सपेंसेस यानी कि गुड्स और फैक्ट्री से related expenses, profit and loss में ऑफिस के एक्सपेंसेस को आप रिकॉर्ड करते थे। करते थे कि नहीं? इधर भी वही करने का है, खाली एक्सपेंसेस इनकम रिकॉर्ड करना है, ग्रॉस प्रॉफिट फाइंड करना है, नेट प्रॉफिट फाइंड करना है, सम कंप्लीट। समझा? आपको सिर्फ समझना, अरे ये तो ट्रेडिंग में जाएगा, अरे ये तो प्रॉफिट एंड लॉस में जाएगा, बराबर है। बट एक्सपेंसेस के लिए हम जब कॉलम बनाते थे तो दो रुपीस का कॉलम बनाते थे। यहाँ पे रुपीस का कॉलम हट जाएगा और यहाँ पे डिपार्टमेंट के आएंगे। सर ये क्या होता है डिपार्टमेंट? एग्जाम्पल के लिए अगर आप गलती से डीमार्ट चले गए, गुडविल डीमार्ट चले गए। अब डीमार्ट में देखो सेक्शंस होते हैं कि भाई खा, खाने का सेक्शन अलग रखा है, चॉकलेट सबका, ड्राई फ्रूट्स के लिए अलग रखा हुआ है, रेगुलर सामान अलग रखा हुआ है, कपड़े का सेक्शन अलग है, यूटेंसिल्स का सेक्शन अलग है। तो भाई इस सेक्शन से सामान कम हो रहा है तो इधर सामान भर देते हो लोग, बराबर। तो इस सेक्शन का खर्चा कितना, इस सेक्शन का खर्चा कितना, इस सेक्शन में खर्चा कितना, इस सेक्शन सेल्स कितना हुआ, इससे प्रॉफिट कितना, इसको अभी डिमांड तो एक ही है तो ओवरऑल सेल्स तो मालूम है, लेकिन इसमें से इस प्रोडक्ट का सेल्स कितने का हुआ, इस प्रोडक्ट का खर्चा कितने का हुआ, इसको खाली बाइफर्केट करना है। और बाइफर्केट करने के लिए आपको लॉजिक समझ में आना चाहिए कि कौन सी चीज़ किससे डिवाइड की जाएगी to find the proper allocation. ठीक है, और कुछ भी नहीं है, सबसे easy तरीका ये है, क्वेश्चन दिया है कॉपी पेस्ट मार दो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के हिसाब से। क्या कॉपी पेस्ट मारो? ट्रेडिंग का खर्चा ट्रेडिंग में लिख दो, प्रॉफिट एंड लॉस का खर्चा प्रॉफिट एंड लॉस में, और टोटल के कॉलम में डाल दो। जो कॉलम्स में आपको बनाने देने वाला हूँ यहाँ पे ध्यान देना।
पर्टिकुलर बेसिस, ये ऑप्शनल है, अगर आप बनाना चाहो तो बनाओ तो बहुत अच्छा है। जितने डिपार्टमेंट है उतना डिपार्टमेंट का कॉलम और टोटल। ये एक नोटबुक का पेज ही है, देखो मैंने कॉलम कैसे प्रिपेयर किया, मार्जिन मैंने यूज किया है, आप भी यूज कर सकते हो, बोर्ड एग्जाम में भी यूज कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपके सेमेस्टर में भी आप यूज करोगे तो भी चलेगा। ये आपको इधर प्रेजेंटेशन देने का रीजन है कि नोटबुक में आप ऐसे प्रेजेंट करो, ऐसे करोगे तो आपके लिए अच्छा है। देख सकते हो पर्टिकुलर बेसिस, दो डिपार्टमेंट, इसलिए दो डिपार्टमेंट और एक टोटल का कॉलम बना है। सेम थोड़ा सा प्रॉफिट एंड लॉस के लिए रखा है, थोड़ा सा ट्रेडिंग के लिए, लेकिन छोटा सा सम है इसलिए इतना है। पूरा है तो पूरा पेज बना दूंगा मैं। Trading account, profit and loss account. कुछ एक्सपेंसेस ऐसे होते हैं जो डिपार्टमेंट के लिए नहीं होते। फॉर एग्जाम्पल लीगल एक्सपेंसेस करवा दिया। अब ये लीगल एक्सपेंसेस करवाने से सेल्स डिपार्टमेंट को कुछ फर्क पड़ने वाला है, परचेज डिपार्टमेंट को कुछ फर्क पड़ने वाला है? नहीं। तो ये एक्सपेंसेस बाइफर्केट नहीं कर सकता हूं मैं। ऑडिटिंग कर लिया, ऑडिट फीस कर लिया मैंने, भाई ऑडिटिंग तो तुम बिजनेस का करवा रहे हो, तो उसका कोई डिपार्टमेंट से लेन देन है क्या? नहीं। तो कुछ एक्सपेंसेस ऐसे होंगे जो आप डिवाइड नहीं कर सकते हो। जब आप उसे डिवाइड नहीं कर सकते हो तो उसके लिए और एक profit and loss account बनाने का, जिसका नाम है जनरल प्रॉफिट एंड लॉस, जो नॉर्मल ट्वेल्थ में बनाते थे, particular rupees rupees particular rupees rupees. उसको अपन डिपार्टमेंट में बांट नहीं सकते, तो उसे हम लोग कहाँ डालेंगे? जनरल प्रॉफिट एंड लॉस में। बस समझ लो काम फिनिश, बैलेंस शीट आने वाला नहीं है। फॉर्मेट अगर याद करेंगे ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का तो to opening stock by closing stock, to purchase by sale, less return less return, ये तो था, लिख दिया मैंने। रिटर्न्स नहीं लिखा क्योंकि जरूरत नहीं, अगर रहेगा तो वो भी लिख सकते हो। To bad debts add further bad debts add new RTD, अगर आया तो वो भी फॉर्मेट लिख देंगे, नहीं तो बेसिक इतना तो लिख देने का। बाकी क्वेश्चन दिया है, कॉपी पेस्ट करो, बाद में सोचेंगे किधर किधर जाने वाला है। अप्रोच ये रखना। From the following information, page number 239 पे prepare departmental trading and profit and loss account for the year ended 31st March 2024 in the books of Ganesh Supermarket. Particular opening stock divide करके दिया है। जब डिवाइड करके दिया तो सोचने की जरूरत है क्या? नहीं। Department A, department B, total, अरे समझा, परचेज डिवाइड करके दिया है, वेरी गुड। परचेज भी लिखा है, trading account में डेबिट साइड पे जाता है, दस आठ लाख अठारह लाख। सेल अरे डिवाइड करके दिया है, by sales given twenty two fifty, fifteen, thirty seven fifty. Wages divide करके दिया है, जो डिवाइड करके दिया है उसको जैसा इज्जत, वेजेस ट्रेडिंग में ही जाता है, सोचते नहीं अपन इसके बारे में। तो वेजेस डेढ़ लाख, एक लाख, ढाई लाख। अर्जुन कुछ नहीं सर, ऑफिस सैलरी कहाँ जाता है? Office salary sir profit and loss में जाता है। डिवाइड करके दिया है क्या? नहीं, टोटल।
डिस्काउंट अलाउड कहाँ जाता है? Profit and loss. दिया है क्या बाइफरकेट करिए? नहीं, टोटल। डिस्काउंट रिसीव इनकम होगा, क्रेडिट साइड पे जाएगा बाय डिस्काउंट रिसीव। दिया है बाइफरकेट करके? नहीं, टोटल। अरे समझा क्या? फिर उसके बाद है रेंट पेड, खर्चा है डेबिट में, टोटल। और कुछ इतना तो कर सकते हो ना। अब क्या, अब क्या, additional information, adjustment, every adjustment have two effect, one debit one credit, बराबर। Stock in hand on closing stock, department A department, trading account पे क्रेडिट साइड, बैलेंस शीट पे सर एसेट नहीं बनाया, भूल जा, खाली trading account में। गिवन 850, 7 लैक्स, 1550। झालो। ऑफिस का स्टाफ अपॉइंट किया गया है डिपार्टमेंट ए से 10% एंड डिपार्टमेंट बी में 5%। मतलब जो भी तुमने पगार दिया है, कितना पगार दिया है, ये कितने लोगों का है? 15 लोगों का है। 10 डिपार्टमेंट ए में है, 5 डिपार्टमेंट बी में, तो अकॉर्डिंगली हम इसको डिवाइड भी करेंगे। कैसे डिवाइड करेंगे सर? भाई इधर पेन नहीं रखा है लोग ने। हाँ बोला पेन नहीं काम आएगा, ये लो पेन। चलो बारह लाख, बारह लाख इंटू टेन डिवाइडेड बाय, क्योंकि ये 15 लोग का पगार है, 15 लोग का है, तो 12 लाख को डिवाइड बाय 15 कर दो। 12 लाख डिवाइड बाय 15 कर दिया, 80,000 आया, इंटू 10 लोग का पगार कितना हो गया? 8 लाख आया। सर वो टू इज टू वन क्यों लेगा सर, ऐसा डाउट पूछने का है क्या? अगर फालतू सा डाउट पूछने का तो देख लो। दस इज टू फाइव, फाइव वन जा फाइव टू जा, मेरे को ये नहीं करने का है, मेरे पास दिमाग ही नहीं है, बराबर। एग्जाम में वो भूला नहीं भाई, ये तो याद रहेगा, समझा। यहाँ पे आएगा 12 लाख इंटू पाँच डिवाइडेड बाय पंद्रह, चार लाख, चार लाख रहेगा, चार लाख। 12 में से 8 गया तो 4 ही बचने वाला है उधर। Basic by done. Area occupied by department A हजार छह सौ। एरिया किस चीज के लिए होता है? रेंट के लिए। तो कौन से रेशियो में डिवाइड कर, टोटल एरिया कितना हुआ? हजार और छह सौ, सोलह सौ एरिया का रेंट है वो, सोलह सौ एरिया का सोलह हजार, एक एरिया का कितना? एक सौ, सौ आएगा, सौ इंटू हजार। नहीं समझ में आया सो नहीं समझा, ठीक है। सोलह हजार इंटू हजार डिवाइड बाय सोलह सौ, दस हजार।
दस हजार तो बचेगा छः हजार। अरे समझाइए, एनी डाउट? पक्का? चलिए बढ़ेंगे नेक्स्ट। इतना क्लियर हो गया। फिर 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 डेप्रिसिएशन ऑन, तो इधर दिया ही नहीं है, इधर दिया तो हमको लिखना पड़ेगा every adjustment to effect, one debit one credit. Depreciation कितना है? Which was allocated in department A and B. Depreciation expenses है तेरह हजार में से साढ़े छह हजार, साढ़े छह हजार। Goods transferred from department A to B चार lakh. Very important adjustment, very important. क्या किया उसने? गुड्स, तो गुड्स आ रहा है कि जा रहा है? किधर से जा रहा है? फ्रॉम डिपार्टमेंट ए, ए से जा रहा है। कौन जा रहा है? गुड्स। गुड्स मेरा है, मेरा है, मेरा ट्रेडिंग का है, जा रहा है। बाय बाय, आना भाई बाय। जा रहा है कितने का? चार लाख का। ए के पास से जा रहा है, इसका टोटल ले लिया, इधर टोटल डालेंगे चार लाख, और ये किधर आ रहा है? बी के पास। तो to goods transfer from B, sorry इधर आएगा फ्रॉम ए, क्योंकि आप बी में लिख रहे हो ना, इधर फ्रॉम ए और यहाँ पे फ्रॉम, सॉरी टू बी लिखने का। गुड्स ट्रांसफर टू बी, हमने किधर ट्रांसफर किया? बी में। यहाँ पे क्या लिखोगे? By goods transfer to B, कितना? चार लाख। ए के कॉलम में से गुड्स गया और वो गुड्स किधर आया? बी में आया। बी में बी का नाम नहीं आता है, किसका नाम आएगा? ए। ए में ए का नाम आता है क्या? नहीं, किसका नाम आएगा? बी का। अरे समझाइए, ये शायद टेक्स्ट बुक में लिखा रहेगा तो ये लोगों ने कॉपी पेस्ट मारा रहेगा, बट जो एक्चुअल है वो बता देता हूँ, ठीक है। समझाइए, क्लियर। इसका टोटल इधर आ जाएगा चार लाख रुपए, डन है। चालीस हजार के चार लाख है, चालीस हजार है ना। एडजस्टमेंट में चेक करो ना बेटा, एडजस्टमेंट में कितना है? दे दे, टेक्स्ट बुक देगी मेरे को, हो सकता है करेक्शन अमाउंट लॉजिक समझ लो खाली बस। इधर चार लाख चालीस हजार, तो एक कैलकुलेट करो ना, बाईस लाख पचास, eighty five thousand plus eighty five thousand plus forty thousand, क्या टोटल? अभी चेंज कर, बाईस लाख पचास हजार प्लस चार लाख plus eighty five thousand, eighty five thousand नहीं, एट लाख फिफ्टी थाउजेंड, बाईस लाख पचास plus four lakh plus eight lakh fifty, कितना हो रहा है? मतलब वो चार लाख राइट आंसर है। यस, प्रिंटिंग मिस्टेक है। डन है। और कुछ बचा क्या एडजस्टमेंट? तो अब अपने को क्या करने का, जो एक्सपेंसेस को बाइफरकेट नहीं किया उनको करना पड़ेगा। सब हो गया, सब हो गया, सब हो गया, सब हो गया, सब नहीं हुआ, यहाँ पे ये बाकी था, ये तो हो गया। अब सेल्स बाकी है, डिस्काउंट अलाउड और डिस्काउंट रिसीव बाकी है, रेंट वगैरह तो हो गया था। अब डिस्काउंट अलाउ का मतलब क्या होता है? डिस्काउंट अलाउ मतलब डिस्काउंट दिया, किसको दिया? कस्टमर। क्यों दिया? कुछ खरीदने आया तो दिया ना। मतलब डिस्काउंट अलाउड को कौन से रेशियो में बांटने का? सेल्स के रेशियो में बांटने का। कौन से रेशियो में बांटने का? सेल्स। तो सेल्स दिया है क्वेश्चन में, हाँ सर दिया है। कितना दिया है? बाईस लाख पचास हजार इज टू पंद्रह लाख दिया है ना। तो चार जीरो इधर से जाएंगे, चार जीरो इधर से भी जाएंगे, तो क्या बच गया? Two two five is to one five zero. आप चाहो तो छोटा कर सकते हो, चाहो तो, नहीं तो ये रेशियो रखा तो भी चलेगा। फाइव के टेबल से जाता है, अगर थोड़ा बहुत कर सकते हो तो। फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन जीरो, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, फाइव नाइन ज़ा थ्री टू ज़ा थ्री थ्री। छोटा कर दिया तो और अच्छा हो गया, थ्री इज टू टू। तो अब दो लाख बीस हजार ये आपका डिस्काउंट अलाउड है, इंटू थ्री अपॉन फाइव कर दो। दो लाख बीस into three divide by five, one lakh thirty two thousand. दो लाख बीस में से वन थर्टी टू गया, बच गया, वो इधर ही आ जाएगा। समझ में आ गया, हो गया। अब डिस्काउंट रिसीव कब रिसीव करोगे? सामान खरीदोगे, परचेज करोगे तो डिस्काउंट मिलेगा। मतलब ये कौन से रेशियो में बटेगा? परचेज रेशियो में। परचेज रेशियो ये है आपका दस लाख और आठ लाख, ten lakhs is to eight lakhs. पांच जीरो पांच जीरो गए, क्या बच गया? Ten is to eight, two four जा टू फाइव जा, five is to four, seventy two thousand into five upon four, sorry nine, eight, चालीस हजार आ जाएगा, बच गया थर्टी टू थाउजेंड। सारे एक्सपेंसेस डन, खत्म। ट्वेल्थ में जैसा करते थे वैसे ही कर लो, एक एक डिपार्टमेंट में टोटल कर लेते। चलो पहले टोटल का टोटल कर लेता हूँ। Three, thirty seven lakh fifty plus इधर फोर लैक्स भी है, इधर फोर लैक्स लिखा नहीं है। Thirty seven lakh fifty plus four lakh plus fifteen lakh fifty करो।
Thirty seven lakh fifty plus four lakh plus fifteen lakh fifty, fifty three lakhs आता है। कितना आ रहा है?
Fifty seven lakh seven
फिफ्टी फिफ्टी सेवन, मतलब चार लाख इधर टोटल में डाला नहीं है। अच्छा ठीक, मतलब अमाउंट में कुछ तो गड़बड़ है फिर, बाकी कोई नहीं। फिफ्टी थ्री लैक्स लिखा है, ठीक है, कोई नहीं, कोई नहीं, मैं चेंजेस कर दूंगा। कितना आ रहा है इधर? फिफ्टी सेवन लैक्स, ठीक है, फिफ्टी सेवन लैक्स ले लिया, चार लाख मैंने इधर डाल दिया, डन। फिफ्टी सेवन, फिफ्टी सेवन को इधर ही लिखूंगा मैं, बराबर। अब फिफ्टी सेवन में सब माइनस करो, six lakhs fifty, eighteen lakhs, two lakh fifty, four lakhs, minus करो, कितना आ रहा है? ट्वेंटी, मतलब इधर करेक्शन है ना, फिर इसमें करेक्शन आपके टेक्स्ट बुक में एक बार चेक करना। अच्छा नहीं दिया है, तो इसका फिफ्टी सेवन लैक्स टोटल लिया और कितना आ रहा है इधर मेरे को अमाउंट बोलो, twenty six lakhs exact, twenty six lakhs, ठीक है, डन। टेक्स्ट बुक में टोटल किया नहीं, नो प्रॉब्लम। अब डिपार्टमेंट बी का टोटल में कौन सा साइड ज़्यादा लग रहा है सर? यही ज़्यादा है, पंद्रह लाख प्लस सात बाईस लाख, बाईस लाख। चलो माइनस करो, कितना आ रहा है? चार और आठ बारह, तेरह, तेरह और चार, तेरह और चार, सत्रह, बाईस में से सत्रह गया तो पाँच लाख बचेगा, पाँच लाख आएगा। इधर का टोटल छब्बीस और आठ, छब्बीस और आठ सत्ताईस, सत्ताईस, thirty five lakhs, thirty five lakhs minus कर दो दस लाख, ग्यारह लाख, बारह लाख, तेरह लाख, तेरह लाख माइनस कर लेंगे इसमें से, थर्टी फाइव माइनस तेरह बाईस, इक्कीस आएगा। इक्कीस और पच्चीस कितना हुआ? छब्बीस लाख हुआ ना, मतलब मेरा आंसर राइट है, twenty six lakhs is right answer. इक्कीस लाख प्लस पाँच लाख कितना होता है? छब्बीस लाख, मतलब इधर करेक्शन है, समझ में आ गया? करेक्शन था ना, ये दो इन लोग ने लिखा था ना पच्चीस लाख, ये फिफ्टी सेवन बराबर है टोटल, इक्कीस प्लस पाँच छब्बीस होना चाहिए ना अपना टोटल। सम, समझ में आया? टोटल को आपके बुक में नहीं किया, मैंने करके दिया है, ठीक है, क्योंकि आगे के सब क्वेश्चन में टोटल होगा, ये पहला समय नहीं करवाया, नहीं करवाया, सम समझा ये पक्का। अब जो भी ग्रॉस प्रॉफिट आया वो कहाँ जाता था? प्रॉफिट एंड लॉस, इधर डेबिट इधर क्रेडिट में, गिवन इक्कीस लाख, पाँच लाख, छब्बीस लाख, छब्बीस लाख, हाँ, इधर ट्वेंटी सिक्स लैक्स, ठीक है। अब टोटल का टोटल कर लेते, छब्बीस प्लस सेवेंटी टू करोगे तो यहाँ पे छब्बीस लाख सेवेंटी टू थाउजेंड आ जाएगा, छब्बीस लाख ट्वेंटी सेवेंटी टू थाउजेंड। चलो माइनस कर लो, कहाँ से? बारह लाख, दो लाख बीस, सोलह हजार, तेरह हजार, माइनस कर लो, कितना आ रहा है?
बारह लाख कितना बोलो ना, मैं लिख रहा हूँ। बारह लाख तेईस हजार। उधर जो लिखा मैं उस पर भरोसा नहीं कर रहा, मैं आपको बता रहा हूँ बारह लाख तेईस हजार। अब दोनों डिपार्टमेंट में कौन सा, ये चार लाख, इधर पांच लाख है, इधर एटी एट है, यही ज्यादा है। Five lakh thirty two thousand, five lakh thirty two thousand minus कर दो। चलो जैसा ट्वेल्थ में करते थे सेम, हाँ सेम, थर्टी वन फाइव हंड्रेड। समझ में आ गया। इधर इक्कीस लाख, यही ज्यादा है भाई, इक्कीस लाख चालीस हजार, इक्कीस लाख चालीस हजार माइनस कर दो, नौ लाख, नौ लाख thirty forty two, eleven lakh ninety one five hundred. दोनों को प्लस करो, देखो बारह लाख तेईस हजार आ रहा है क्या? दोनों को प्लस करके देखो बारह लाख तेईस हजार आ रहा है क्या? ग्यारह lakh ninety one five hundred plus thirty one five hundred, बारह लाख तेईस हजार। इसे क्या कहते हैं? Net profit. इसके अंदर कोई भी ऐसा एक्सपेंसेस था जो ऐसा लगा बाइफरकेट नहीं हो सकता, ऐसा कुछ था क्या? डिपार्टमेंटल क्या है समझा? पक्का हंड्रेड परसेंट। और एक सम की कैपेसिटी पक्का। चलिए बढ़ेंगे और एक सम कर लेते, सेम फॉर्मेट बना लेते, everything is same. From the following particular, Chaitanya Garment prepare trading profit and loss account for two department, garment and cosmetics दिया गया है, बराबर है। To opening stock by closing stock, to purchase by sale. Basics को लिख के रख देते। ओपनिंग स्टॉक बाइफर्केट करके दिया है sixty five thousand, fifty thousand, sixty five thousand, fifty thousand, one lakh fifteen thousand total का कॉलम। आपके टेक्स्ट बुक में नहीं किया है कोई प्रॉब्लम नहीं, बट मैंने तो कर दिया है, ठीक है। टोटल मिस्टेक रहेगा कुछ तो मैं आपको बता दूंगा, बट जो भी है। परचेज दिया है और two forty, one sixty, four lakhs. फिर सेल्स दिया है तो by sales given thirty three lakh twenty, two lakh eighty and six lakhs. Six lakhs है यहाँ पे, ठीक है। फिर उसके बाद सैलरीज दिया है, कहाँ जाएगा? प्रॉफिट एंड लॉस में। ऑलरेडी बाइफर्केट करके दिया है बारह हजार, दस हजार, बाईस हजार, और कुछ नहीं। अभी बाइफर्केट नहीं किया मतलब कौन से कॉलम में जाएगा? टोटल के। General expenses profit and loss में कितना? पंद्रह हजार। Rent profit and loss. Carriage inward trading account, trading account में डायरेक्टली तीस हजार, तीस हजार दिया ना, कितना दिया है? छह हजार दिया, छह हजार। उसके बाद कैरेज आउटवर्ड कहाँ जाएगा? प्रॉफिट एंड लॉस में बारह हजार। डिस्काउंट अलाउड डेबिट में, डिस्काउंट रिसीव क्रेडिट में, बराबर है। फिर travelling expenses profit and loss, insurance charges profit and loss. कोई ऐसा एक्सपेंसेस है जो जनरल में जाने वाला क्या? नहीं। बाइफर्केशन समझ में आ गया, कॉन्फिडेंस है। चलिए adjustment. General expenses and insurance are to be allocated equally. General expenses कितना है? मतलब साढ़े सात हजार, साढ़े सात हजार। इंश्योरेंस कितना है? पाँच हजार, पाँच हजार है ना, एक मिनट।
क्यों देंगे? इस पे क्या इफेक्ट है? ये एडजस्टमेंट है ना, इंश्योरेंस पे आ जाने दे भाई, बाद में दिया शायद, लास्ट में दिया। देखो साढ़े सात, सॉरी ढाई हजार, ढाई हजार, समझ में आ गया। इफेक्ट क्यों देंगे इसको? वो जो भी तुम्हारा जनरल एक्सपेंसेस है उसने क्या एडजस्टमेंट में दिया है, जो भी जनरल खर्चा है, इंश्योरेंस का खर्चा है, उसको क्या करने का, इक्वली बांटने का है। ये एडजस्टमेंट थोड़ी है। जो भी तुमने जनरल एक्सपेंसेस यहाँ पे लिखा था भाई, कितना लिखा था, पंद्रह हजार लिखा था, आपको क्या करने बोला, इक्वली बांट दो, तो मैंने क्या किया, इक्वली बांट दिया, और क्या किया है, समझ में आया क्या? ठीक है, ऐसे इंश्योरेंस को भी बांटने का बाद में कर दूंगा, बट अभी ढाई ढाई हजार इधर आएगा, ध्यान में। उसके बाद है area occupied by garment and cosmetic department are in the ratio four is to one. तो एरिया मतलब रेंट के ऊपर एडजस्टमेंट आ गया, कौन से रेशियो में बांटने का है, फोर इज टू वन में। तो तीस हजार into four divided by five, चौबीस हजार, मतलब गड़बड़ है फिर यहाँ पे। क्या कर रहे हो आप, थर्टी थाउजेंड डिवाइडेड बाय फाइव, तो छह हजार, छह हजार इंटू फोर चौबीस हजार आएगा, बराबर है। इधर ट्वेंटी फोर थाउजेंड आएगा इसके लिए, और ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड। टेक्स्ट बुक में भी करेक्शन है, पच्चीस और पाँच लिखा है तो रेशियो गलत है यहाँ पे, इसके लिए जो ये रेशियो दिया है मैंने उसी रेशियो में डिवाइड करके दिखाया है, चौबीस हजार और छह हजार। करेक्शन समझ में आ गया। चलिए, closing stock of garment one lakh twenty and sixty. Closing stock का दो इफेक्ट, trading account पे क्रेडिट साइड, बैलेंस शीट पे असेट। बनाया क्या आपने? नहीं। अरे समझाइए। चलिए बढ़ेंगे next, other expenses and income to be allocated between the two department in the suitable basis. Suitable मतलब जहां पे जो सेट होने वाला उसी डिपार्टमेंट में बांटने का। जैसे भी सबसे बात करता हूँ carriage inward. What is carriage inward? सामान लाने का खर्चा, लाने का खर्चा, तो इसको कौन से रेशियो में बांटना पड़ेगा? परचेज रेशियो में। तो परचेज रेशियो कैसे निकालेंगे? दो लाख चालीस एक लाख साठ है, चार जीरो चार जीरो कट करने का है, सोलह और चौबीस हो जाएगा। अरे हाँ, अरे समझा। तो twenty four is to sixteen, four four जा फोर सिक्स जा टू टू जा टू थ्री जा, कौन से रेशियो में बांटेंगे? थ्री इज टू टू में बांटेंगे। कैसे? तो छह हजार into three divided by five, तीन हजार छह सौ बच गया चौबीस सौ। अरे समझा, ट्रेडिंग का सब एक्सपेंसेस बंटवारा हो गया, सैलरी हो गया, जनरल हो गया, रेंट, कैरेज आउटवर्ड बेचने का खर्चा सेल्स रेशियो में जाएगा, मतलब ये आपका सेल्स रेशियो है। चलिए सेल्स रेशियो भी निकाल लेते हैं, कितना है? थ्री लाख थर्टी टू ने ट्वेंटी है, प्रिंटिंग मिस्टेक क्या, थ्री लाख ट्वेंटी है, देखो यहाँ पे थ्री लाख ट्वेंटी थाउजेंड है, बराबर है। तो three lakh twenty thousand is to two lakh eighty thousand, बराबर। चार जीरो इधर से भी गए, चार zero, thirty two is to twenty eight, four seven ज़ा ट्वेंटी एट, फोर एट ज़ा थर्टी, बराबर। एट इज टू सेवन, आठ और सात का टोटल कितना होता है? पंद्रह। तो कैरेज आउटवर्ड बारह हजार, बारह हजार इंटू एट डिवाइड बाय पंद्रह, छः हजार चार सौ बच गया, वो इधर आ जाएगा। अरे समझा, दो डिपार्टमेंट में टेंशन कम रहता। फिर डिस्काउंट अलाउड, किसको डिस्काउंट देंगे? जिनको बेचेंगे, मतलब फिर से वही रेशियो आएगा एट इज टू सेवन का। अरे बराबर, तो यहाँ पे नौ हजार इंटू एट डिवाइडेड बाय पंद्रह, बाकी बच गया वो इधर। ट्रैवलिंग खर्चा कौन से रेशियो में जाएगा? ट्रैवल बोलो, ट्रैवलिंग परचेस सेल्स में ही जाएगा। क्यों ऐसा सेल्स में जाएगा?
ट्रैवलिंग का खर्चा किया।
खर्चा किया ना तो खर्चा तो किया है खर्चा, लेकिन कौन से रेशियो में खर्चा जाएगा? इट इज कौन से रेशियो में डिवाइड करना है? सेल्स रेशियो में। क्यों? क्योंकि इस क्वेश्चन में ना ट्रैवलिंग किस पर्पस के लिए वो स्पेसिफाई नहीं किया है, तो आपने यहाँ पे अजम्पशन किया जो ट्रैवलिंग कर रहे हैं हम लोग हमारे सामान को बेचने के लिए ही कर रहे हैं, इसलिए हमने यहाँ पे ट्रैवलिंग कौन से रेशियो में बांटा है? सेलिंग रेशियो में। कौन सा? एट इज टू सेवन। तो पंद्रह हजार मतलब आठ हजार और सात हजार आ जाएगा। Discount receive purchase ratio three is to two हमने निकाला था, तो थ्री इज टू टू में साढ़े चार हजार into three divide by five करो, देखो कितना आ रहा है। खाली इधर एक अमाउंट में जो करेक्शन वो करवा दूंगा ना, इसके लिए बोल रहा हूँ। दो हजार सात सौ बराबर है, साढ़े चार हजार into three divide by five, दो हजार सात सौ और अठारह सौ। इंश्योरेंस को तो इक्वली बांटना था। और कुछ था क्या? खाली अमाउंट में इधर करेक्शन क्या था? ये थ्री लाख ट्वेंटी थाउजेंड है बराबर, और यहाँ पे है छः लाख, यहाँ पे है चौबीस हजार और यहाँ पे है छः हजार, और कोई भी करेक्शन अमाउंट में नहीं है। बात समझ में आ गया ना? च-, अरे मैं कर रहा हूँ ना टोटल बेटा, छः लाख और अस्सी, तो ये हो जाएगा सात लाख अस्सी हजार, सात लाख अस्सी हजार माइनस, अ, एक लाख पंद्रह हजार, चार लाख और छः हजार, कितना? Two lakh fifty nine thousand. ये टोटल का कॉलम बना। अभी बी, अ, डिपार्टमेंट कॉस्मेटिक्स में यही ज़्यादा लग रहा है, दो लाख अस्सी प्लस साठ, three lakh forty, three lakh forty minus कर दो पचास साठ और दो हज़ार चार सौ, पचास साठ मतलब दो लाख दस, दो लाख दस चला गया, एक लाख।
One lakh thirty, uh, twenty, twenty seven six, perfect है। ए के अंदर यही ज़्यादा, इधर थ्री लाख ट्वेंटी, हाँ चार लाख चालीस, चार लाख चालीस माइनस कर दो, minus
एक लाख
one lakh thirty one four hundred plus one lakh twenty seven six hundred करो, दोनों को प्लस करके टू लाख फिफ्टी नाइन थाउजेंड चाहिए, आ गया ना टोटल, समझा। इधर से आप आ जाओगे, इधर gross profit one lakh thirty one four hundred, one lakh twenty seven और two lakh, two lakh fifty nine thousand. अरे समझा, चलिए टोटल कर लेते, two lakh fifty nine thousand plus four thousand five hundred, two lakh sixty three five hundred, ठीक है, two lakh sixty three five hundred minus कर दो इधर सब, बाईस हज़ार, पंद्रह हज़ार, two lakh sixty three five hundred में ये सब माइनस करना है, ये अमाउंट में कोई करेक्शन नहीं है, खाली अब प्रॉफिट में करेक्शन रहेगा। माइनस कर दो फटाफट, one lakh fifty five five hundred, ठीक है, डन। अभी यही ज़्यादा लग रहा है, one lakh twenty seven six hundred plus eighteen hundred करो, twenty nine four hundred, one lakh twenty nine four hundred minus कर दो, eighty seven thousand six hundred, perfect answer है। देख के मत बोलो, टोटल करके बोलो बेटा, करेक्शन क्योंकि क्या टेक्स्ट बुक में लिखा है, आप माइनस करके चेक करो क्योंकि ठीक है, ज़रूरी नहीं है, करके देख लो ना बेटा। एटी सेवन सिक्स हंड्रेड आ रहा है क्या चेक कर लो, बराबर है। दूसरा यही ज़्यादा लग रहा है, करो टोटल इसका कितना आ रहा है, one lakh thirty three one hundred, thirty four one hundred, बराबर है। One lakh thirty four one hundred minus करो अभी बारह हज़ार, सात हज़ार पाँच सौ पच्चीस, पच्चीस, ज़रा ध्यान देना, ध्यान देना, यहाँ पे छः है, यहाँ पे चौबीस है, तो आपने फिर इधर भी करेक्शन नहीं किया है, मैंने इसके लिए बोला आपने ये पाँच के हिसाब से प्रॉफिट दिया है, प्रॉफिट चेंज होएगा इसमें कैसे, और एक कम हो जाएगा, इसके लिए मैंने बोला खुद से सॉल्व करो ना बेटा। एटी एट सिक्स हंड्रेड, एक हज़ार बढ़ गया ना, वेरी गुड। यहाँ पे आपको आ जाएगा, यहाँ लिख रहा हूँ eighty eight thousand six hundred. अब इधर माइनस करो, इसके लिए बोला था टेक्स्ट बुक मत रेफर करना, इधर चौबीस हज़ार लेने का है, Sixty eight nine hundred,
Sixty eight nine hundred.
sixty eight nine hundred, दोनों को प्लस करो, one lakh fifty five five hundred आ रहा है क्या, चेक कर लो। इन दोनों को प्लस करो, one lakh fifty five five hundred आना चाहिए। Sixty eight nine hundred, eighty eight six hundred, fifty. तो फिर आपने इधर भी करेक्शन में मिस्टेक किया है। समझ में आ रहा है क्या बोल रहा हूँ, गलती किधर कर रहे हो आप? अब ये जो टोटल आप two lakh fifty nine thousand plus four thousand five hundred करो, टोटल कितना आ रहा है? Two lakh fifty nine thousand plus four thousand five hundred करो, कितना आ रहा है? Two lakh sixty three five hundred. अब उसमें से ये सब टोटल माइनस करो, बाईस हज़ार माइनस करो, पंद्रह हज़ार माइनस करो, तीस हज़ार माइनस करो, बारह हज़ार माइनस करो, नौ हज़ार माइनस करो, पंद्रह हज़ार माइनस करो, पाँच हज़ार माइनस करो,
One lakh
one lakh fifty five five hundred आ रहा है। वेरी गुड। अब फिर से इधर का टोटल लो, अठारह सौ या अठारह सौ इधर plus one lakh twenty seven six hundred, one lakh twenty nine four hundred, one lakh twenty nine four hundred minus करना दस हज़ार, सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड,
छः हजार।
छः हज़ार, पाँच हज़ार छः सौ, सात हज़ार, सॉरी चार हज़ार दो सौ, सात हज़ार, ढाई हज़ार, हो गया ना दो हज़ार का फर्क। करो अभी one lakh fifty five five hundred आए, मेरे को कॉन्फिडेंस है रे बेटा, प्लस कर, प्लस कर, one lakh fifty five five hundred आएगा ही। समझ में आया गलती किधर है? दो सम लेता हूँ नेक्स्ट लेक्चर में, इसके आगे के सम्स लेता हूँ, ठीक है। जो आपके टेक्स्ट बुक के सम नंबर नाइन था, इसके पहले सम नंबर एट था, और भी सम्स है अभी तो चालू किया फटफट खत्म कर दूंगा ये तुम्हारा टॉपिक, बट कॉन्फिडेंस आ गया है कैसे करने का समझ में आए। तो आज की क्लास में इतना ही करते हो। होपफुली वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, फ्रेंड ग्रुप में शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you for watching the video.